प्राकृतिक छटाले सुन्दर भुमी नेपाल संसार भरका परिटक को क्यंद्र बिंदु हो यहांका पाखा पखेरा चांगा छहरा लेग बेशी बन जंगल लोबलागत शनी चरा चुरुंगी को चिरिवीर अनी सुषाय का खला नाला को आवाज ले सवैलाई लुभ्याउंत शा अनी भन्न मल्लाक्ष मेरो नेपाल प्राण भन्द पनी प्यारोशा यही सुन्दर भुमी नेपाल को पास्नमर प्रदेश मा अवस्तित बुद्ध सामद टेलिवीजन बिटवल को संचालन समिती का अध्यक्ष प्रिथ बादुर फवदार रस्तंगई कारेकारी अधिकरिर विश्नु परस्ताद भुशाल को बेवस्थापन मा धंडई 30 जना को टोली पवित्र पाबन धाम स्वर्ग द्वारी को दर्स्तन का लागी प्यूठान जिल्ला तर्ख अगारी बाद भुद्ध सामद टेलिवीजन को लोगो सहित को टिशट लगाय का सबैमा छुट्टे उत्साहरा उमंग देखें छा बुट्वल बाटा चंडरोटा हुदेई धन्डई एक सई किलोमीटर को दुरी पार गरी सके पाछी आमें दांग जिल्ला को भालुबांग पुग दाशाऊं भालुबांग बाट प्यूठान रोल्पाव पुगने मार्ग हो देई हामें प्यूठान को सर्मय राने गाउपाली का बढड़ाणा मा पुग दाशाऊं खाना खाना थाल दाशन। तराईको धुपमा रापिय का मन हो लाई यो ठाउं साथ चे अनुपम राये छा। वारी पारी देखिने इर एस्था द्रिश्टेले जो कसे को पने मन लोभ्याउदाशा। केवेर खानपान पछी को आराम पछी हामरो यात्रा अगी बढ़ लामो समय को भोकले खग्रास बनेका साथ यहरू, खाना खाय पछी उत्साइद देखिन छन। यात्रा को क्रम्मा बाईरा देखिने इर एस्था थुप्रे द्रिश्टेले एती सुन्दर छा नेपाल। तरापने नेपाली पईसा खर्चा गरेरा बाईरा घुम्ना कीना जा अचम्मा लागदा छा। प्यूठान जिल्ला भित्रे यात्रा अगी बढ़दाई छा। बिविन्न घुम्तियोरू पार गरदे हमें विस्त्राम अने कारे साला को लागए पईलाने तय भायको इस्तान भिंगरीको जलू केमा रहको स्वर्ग द्वारी भोटल मा पुगदा बिस्तारे एकले अरकलाईड न धकेली कना अनुशासित रहंगले बस बाटा साथियोरू ओरले र कारे साला इस्तलतर्फ अगी बढ़दाशन। कारे साला मा सबे सरीक होंछन। कारे साला अती ब्यवस्ती धंगबाटा अगी बढ़दाशा। कारे कारे अधिकर्थ विष्ण परसाद भुषाल को अध्यक्षता, टेली भीजन की अध्यक्षय प्रिथबादुर फवदार को पर्मुक आतित्य, ओम ग्यवाली को विशिष्ट आतित्य, कोसा अधक्षय क्रिष्ण परसाद भंडारी, जेपी गुरूं, नमनार बिलवास एसे गरी, दुर्गा नेपाल, लेखा समयज गंगा सापको टाको आथित्यमा अगाडी बढ़ दाछा, बिशिवस्तु को बारे मा गहन छल्फल गरे पछी, निचोड मा टेली भीजन लाए, पांच नमर प्रदेश कई नमूना बनावने, निडे का साथ कारे साला को बिशर सान गर्दा छाउं, भींगरी मुल्गेट बाट कच्ची बाट होंदेई, अगाडी बढ़ने करम्मा ठाउठमा जारीरा हेरदा देखिने, इर एस्ता द्रिष्टेले हामरों मनै नुव्याउंदा छा दरलागदो भीड कच्ची बाटो मा हिर्दा भने मनै शिरिंग होंच, इस्तु तिर्थामा राज्यको उदासिन्ता देखदा दिक्क लागे राउँच, कमशेकम यो बाटो पीच सम्म समयमे भायको भाय, परिट्रको उईरुने लागने थियो धारापानी नजीके पुगदा कच्ची बाटो मा यात्रा गरेको गाडी को यो चक्का मा ढूंगा अड़केर सबैला तर्शीद गराउँदा छा केमेर को प्रयास पची ढूंगा निकालना शफल भाई आमी अगारी बरदा छों केमेर को यात्रा पची हामी धारापानी पुगदा छों सम्थर्ठाउं मौशंपनी अती राम्रो सबैको मने लोव्याँदा छा साथियोरो घडा माथी चडेर फोटो खिच्न तच्छार मचार गर दाछन डारापानी बाटा स्वर्ग द्वारी पुगण सीडी चडेर अनी घडा चडेर जाने बेवस्ता रहे छा इसतारे 20 मिनेट को यात्रा पार गरिश्टा के पसी स्वर्ग द्वारी मंदीर परिश्तर मा हमी पुगशों नेपाल को साच्चे योटा गरीमा बोकेको शक्ती छित्र को रूप मा यो परिशित पने छा प्रश्ग द्वारी प्रभुले भगवान को ससक्त भगवान भले बाबा को किरिप पास्परुप प्रभुले यो इस थान लाई पस्तमा आज शंशार भरी श्वर्ग द्वारी नचिनी ने ठाउँ शाई ना यो सेड़ी पार गरे रस्वी चर्दे चर्दे हमी अब 20 मिनेट को यात्रा पची सजीले श्वर्ग द्वारी भाम मा तूर देशों अलिए ती बेला यो मौशम हमी जुन्देखी रेकाशों कुई रोल आगेगोशा यो यो प्रचंड धूब मा ताती एका मन होलाई चितलत परदान गरनकानी इंती बास्त मैयो धरवर यो मत давно सेथ्वी रूप मेइ स्थाभिद बनेको छा रह मीं शोर्ग द्वारी दर्सन कानीमती प्रभकों का दर्सन का नेमती भागवान प्रती आस्तावान बनेर हमी यो उकाल यो सीडी चुडी र उनलाई ठूलो शरीर को कारण इनना हम्मे हम्मे परेगो देखीन छा प्रकास भट्राई सिनी चड़दे गरदा थकाई मेरदे केई सब्दा जोड़दे पनी आउना पकाई पनी आउना दुखा बाई एकदम खची बाटो बश्माउदा गरी पनी एकदम गारो एता आउती ठुला ठुला बीर अरू बीर बाई पनी तरह साचाई नहीं एकदम सुन्दर ठाउं यो शर्गदवारी अश्तित छा हड़े उकालो चड़दा जण्ड़ए साथ जार फिट उचाई मा आइपपुगदा जत्ती चिशो मोशम भाईपनी गर्मी महसे सुन्छा उकालो चड़दे गरेका बुद्ध साम्द टेलिवीजन का पालपा संबादाता माधा बर्याग यहांको मनरम बाता वरणो यहांको चिशो यहांको सितलता यसले जहें सबई कुरा बिर्षाय देएको छा कि उब्विधाखेरी मा एककई छिनमा जार वला जस्तो मोशम रजेठ वसार को गर्मी मा पनी पिट्गको अनंद, श्र्ग द्वारी माई, श्र्ग को अनंद लिन जस्तो उकालो अब यह अको अनंद, धुम भकन बह्य कर दोबाराई साट्चेए बह्ट ताउ छित्गे बहु उकालो अला कि उ'll यहांको onboard wifi थेट्विभ़ी एको चीट एको जती जती माथी चड़ दे गयो बादल ले पनी हमी लाई पच्छाओं दे छा। भाईरहबा को 46 डिग्री तापक्रम मा बशे का भाईरहबा संबादाता राधेस्यां बिश्व करमाया। पनी त्रिस्टेर्ह गरेको छा, यहांको मंदिर ब्योस्तापनले, बातौ हरू रामरो छा, सहज पहुच्छा, अत्रिस्टे करी सीडी आर मले रामदरी बनाइदे को छा, एस्ताने निकाए हरू को त्ष्वयोगमा, आवस्ट्य पनी यहां अजी पनी आजी पनी आमीले परच स्वर्गा को द्वार स्वर्ग द्वारी पूगदा शां। अती सुन्दर अती पावन भुमी जता हेरीपनी मनेलो भ्यावनी यो द्रिस्तेले आनंदको अनुभूती दिलावं दसा। सत्य युग मा देवताले यात्रा गरेको तप भुमी अजे पौराणी कालमा पांडभरू स्वर्ग जांदा यही बाटो भाहरा गयेको द्वार भाहरा पनी स्वर्ग द्वारी नाम रहेको जनविश्फास भाहकाले यो ठाउंको मैमार गरीमा निकेर आये छा। युद तपो भुमा रोल्पा रूम्ती मा जन्मन भाहका एकसे आठ महाप्रवु बाल तपस्वी नारण गोत्तमले उन्नाइससे एकाउन्नमा ब्येद का मंत्र द्वारा अगनी प्रजोलिद गरी उन्नाइससे बाउन्न बैसाक्पोणी मा बाट प्रारंब गरेको अखंड हवनात्मक एग्यां 125 वर्षा पूरा भाहिसागदा पनी निरंतर चली रायको छा एसतो हवनात्मक एग्या को बिभुति आनि प्रसादले रोग ब्यादी नलागने जनभी स्वास बनी राये छा एसे धामको बेद पार्षाला का स्थिक्षाग रामकिष्ण चाली शे गुंदेगर्दा हमीले देख्याँ 350 गाईरयको गउशला जहां गाईलाई बसना खाने सबेए प्रबंद एसरी मिलाये को राये छा स्वर्ग द्वारी महापरवु गउभगता उनुन्तियो भन्ने प्रमाड यो द्रिस्तेले प्रमाडिद गर्दा छा यहां सिद्ध बाबा मंदीर पांच कुंड बेद पार साला लगाये ठुप्री मठ मंदीर रायेको पाईयो केशिन धाम दर्शन पची हामी सात्वी भोजन का लागे भोजना लएमा पुग्याँ मित्र हरू आनन्दली सुद्ध भोजन खादा निकेए खुची देखें छान भोजन पची पांच पांडव शोर्गा को यात्र गारेको गुफा पनी आमी ले द्रिश्त्यावल लकुन गारें आमी धाम्माई इस्तरी भाजन कृत्तम मा मज्जाले रमाउँ छाऊं प्लाई आन्दली सुद्ध भाजन गारें प्लाई आन्दली सुद्ध भाजन गारें करपिर दमा करते कर दो करें करपिर earliest पेगाओ by कर दो कर दो में के भार धन्सकुष्थाली गार पारी दामी लेजा हो गरो का पारी साच्चे स्वर्ग द्वारी स्वर्ग दस्तेर आएछा यो धार्मिक परेटक्या गंतव्यको विकास्क निम्ती राज्जीले पूढ चास्व दियेरा अगाडी बन्ने हुभने पांच नमर पर्देशकाई परेटक्या हब को रूपमा विकास गरी अभी बन्न शकें छा तेसका निम्ती संबंदित निकायले सोचना नितानत जरूरी छा आधरी दर्शक मानभाबुर हमी समुंद्र सत्तह बाट सात अज्यार फित उचाई मा रहेको नेपाल को अतिने पावन भोमी स्वर्गगारी दाम मा आईट पुएकासूं यहांको परी द्रिश्चेको हमीले अभलोकन गरें। जरी उन्नाइस से बाउन्न साल बाट अईले सम्मा अखंट अवनकार्य चली रहेको सा अखंड दोनी। इस तो भोमीमा पाईला चालनों इस तो भोमीमा आउन पाउनों। जीबन को सवे अन्दा थुलो स्वाग्या हम तो पहाड चर्दा खिरी मनेई स्रिंग उने त्रासादी रुपा रुपका काहली लागदा पहाड ओर चर्दे चर्दे चिचल्दे आमी यो ठ्रमा आये तुलों। अईले पनी कुईरो लागेको चा अईले पनी चिशू चा यो मौशम मा अशार को पईडो हबता यो मौश भूमी मा आउने सो भाग्या हमिले पायों। न विश्यस यो चाहिंकन मा मत पून भूमी का निर्भागरने भाई नरेस अधिकारे न विश्यस भनेबादी देई। यो विश्यस डॉकुमेंटरी विश्यस यात्रा विश्यस भाट मोख्यमराज रिगमपनी नमस्कार, जय सुर्गद्वारी।